Hey, welcome back to the Tradingboyz. I'm Aman. Let's start the video. कर लें, ठीक है। तो अभी तक तो रिवीजन ही था, अब आगे चलना है। सुनना मेरी बात को। सबसे पहली बात है, आज मैं आपको क्या बताऊंगा, मैं आपको Ironfly बताऊंगा, ठीक है। सबसे पहली बात, हम सबसे पहले डालेंगे कि straddle. जरा ढंग से सुन लेना, क्या डालेंगे, straddle. Straddle का मतलब क्या है, एक सेल करेंगे कॉल, ठीक है, उसके साथ साथ हम एक सेल करेंगे पुट। समझ रहे हो मेरी बात को, ठीक है। कोई ऐसा मूव कवर करेंगे जिसमें ट्रेड हमारे अपोजिट जा रही होगी, ठीक है, फिर हम उसको मैनेज करेंगे, ठीक। तो एक डालेंगे हम straddle, straddle में क्या करेंगे, एक कॉल और एक पुट सेल करेंगे, ठीक। उसके बाद हम क्या करेंगे, जब नेक्स्ट डे जाएंगे तो उसको Ironfly बना देंगे। Ironfly कैसे बनती है, हम उसके हेजेस बाय कर लेंगे, ठीक है, क्लियर है। थर्ड स्टेप रहेगा हमारा कि हम क्या करेंगे, हम हेजेस को अगर जरूरत पड़ी तो, ठीक है, इनसाइड लेके आएंगे। ये सब चीजें क्या है मैं अभी आपको बता दूंगा, ठीक है। लिखना ही लिख लो, मैं इसलिए लिख देता हूं ताकि आपको थोड़ा सा आपके पास रिकॉर्ड रहे, अगर भूल भी जाओ। वैसे मैं सारी क्लासेस डाल देता हूँ, ठीक है, आप उसको बाद में देख सकते हो, कोई इशू नहीं है, ठीक है। और ट्रेड, अगर ट्रेड ने हमें दिक्कत दी, ठीक है, तो हम क्या करेंगे, straddle के साथ आज broken wing butterfly मर्ज कर देंगे। ये क्या होती है ये भी बताऊंगा, ठीक है। तो कहने का मतलब आज मैं आपको बहुत बहुत रिस्की एक एडजस्टमेंट बताने जा रहा हूं, रिस्की, बहुत रिस्की। अब आप बोलो सर रिस्की क्यों बता रहे हो? देखो आपको पता है हायर the risk, बताओ भाई, higher the risk higher the profit. Risk ज्यादा है तो प्रॉफिट भी तो ज्यादा है, ठीक है। तो अभी मैं थोड़ी सी रिस्की बता रहा हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। फिर उसके बाद मैं थोड़ी सेफ्टी वाली एडजस्टमेंट्स भी बताऊंगा। तो आज का मेरा टारगेट क्या है, जो लास्ट क्लास के अंदर मैंने straddle डाला था, ठीक है, आज हम क्या करेंगे, straddle के थोड़ा आगे चलेंगे, Ironfly. फिर Ironfly को थोड़ा बहुत कैसे मैनेज करते हैं वो बताऊंगा, ठीक है। इतनी बात समझ में आ गई। तो आज का टॉपिक हमारा क्या है, straddle, फिर हेजेस लेंगे, Ironfly बनाएंगे, हेजेस को थोड़ा इनसाइड ले सकते हैं, ठीक है, जरूरत पड़ी तो लेंगे, ठीक है, अदरवाइज ट्रेड ने मौका नहीं दिया तो फिर हम क्या करेंगे, उसको बटरफ्लाई के साथ मर्ज कर देंगे, broken wing butterfly, ठीक है। क्या मतलब है, आओ जरा चेक करते हैं, ठीक है। देखो ऑप्स्ट्रा, ऑप्स्ट्रा पे क्या करते हैं, हम चलते हैं ऑप्शन सिमुलेटर पे, ठीक है। ऑप्शन सिमुलेटर पे चलने से पहले काम करते हैं, हम एक इस बार की, ठीक है ना, इसी महीने की क्या करते हैं, फर्स्ट से ले लेते हैं। चलो First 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 April ये रही, ठीक है। देखो ये वाली कैंडल दिख रही है, बड़ी सी कैंडल, ठीक है, ये हमारा फर्स्ट अप्रैल है, ठीक है। फर्स्ट अप्रैल से क्या करते हैं हम, कुछ एक्सपायरी लेते हैं, दो एक्सपायरी ले लेते हैं, चलो ठीक है, दो एक्सपायरी लगभग कहाँ खत्म होंगी हमारी, चलो चेक करते हैं कहाँ खत्म होगी। nifty हमें क्या लेना है, अप्रैल लेना है ना, फर्स्ट अप्रैल से दो एक्सपायरी ले लेते हैं। चलो एक्सपायरी कब की पड़ रही है, थर्टीन की पड़ रही है, थर्टीन दिखा रहा है, थर्टींथ, चलो थर्टीन का तो बट वेंसडे है यार, थर्टीन का, थर्टीन अप्रैल का तो वेंसडे, ये कैसे दिखा रहा है, चलो कोई बात नहीं, ठीक। आओ भाई, तो हम क्या कर रहे हैं, मैंने ट्रेड बनाई है फर्स्ट अप्रैल को, थर्टीन अप्रैल तक की ट्रेड चलाएंगे, ठीक है, और उसके अकॉर्डिंग अपनी Ironfly को हम क्या करेंगे, मैनेज करेंगे, ठीक है। आओ भाई, आओ, ठीक ठीक, वेरी गुड, ठीक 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 है। फोर्टीन को क्या था, हॉलीडे था, तो इसलिए थर्टीन की एक्सपायरी हो गई थी, हाँ वेरी गुड, ठीक है, क्लियर। तो अब हम क्या करने जा रहे हैं, स्पॉट देखो, सबसे पहले स्पॉट क्या है हमारा, स्पॉट चल रहा है हमारा सेवनटीन फोर एटी फाइव। तो एक काम करते हैं, हम straddle बनाते हैं लगभग सेवनटीन फाइव हंड्रेड पे, ठीक है। तो एक काम करते हैं, हम सेवनटीन फाइव हंड्रेड पे एक straddle बनाते हैं। लो आओ, एक हमने कॉल सेल करी पुट, और अब हम एक सेल करेंगे कॉल, ठीक है भाई। एक सेकंड रुकना, कोई आया उसको एडमिट कर लो, ठीक है भाई। चलो बताओ भाई, सेंटर में है हम लोग, ठीक है, सेंटर में है, कोई इशू तो नहीं है, ठीक। तो यानी अब देखा जाए अगर, तो हमारी ट्रेड सेंटर में हमने डाल दिया ट्रेड। देखो मैक्सिमम प्रॉफिट कितना दिखा रहा है, ट्वेंटी फोर थाउजेंड, इसलिए दिखा रहा है क्योंकि हमने थर्टीन के एक तारीख को डाला है थर्टीन की, ठीक है, इसलिए प्रीमियम कलेक्ट करने को ज्यादा मिल रहा होगा। कितना कलेक्ट करने को मिल रहा है, देखो ढाई सौ ढाई सौ रुपए कलेक्ट करने को मिल रहे हैं, तो ढाई सौ ढाई सौ रुपए कलेक्ट करने को मिल रहे हैं, that mean five hundred rupees आप कलेक्ट करने को मिल रहे हैं। फाइव हंड्रेड किस पे, फिफ्टी पे, ठीक है, एक लॉट में कितनी यूनिट्स, फिफ्टी, ठीक है। तो लगभग हमारे पास कलेक्शन आ रहा है ढाई सौ रुपए का, सॉरी पांच सौ रुपए का, ठीक है, ढाई सौ ढाई सौ करके। क्लियर है, कोई प्रॉब्लम तो नहीं, सेंटर में। अब हम आगे चलेंगे, जरा ढंग से सुन लेना। एडजस्टमेंट, मेन एडजस्टमेंट हम कब करेंगे, मेन एडजस्टमेंट हम करेंगे जब हमारी ट्रेड कहाँ पहुंच जाएगी, ट्रेड हमारी पहुंच जाएगी यहाँ पे ब्रेक इवन पे, ठीक है। बट सबसे पहले अभी मैंने क्या डाला, अभी मैंने straddle डाला, ठीक है। मैं क्या करूंगा अभी, देखो नेकेड है, आपको दिख रहा है नीचे की साइड लॉसेस है, ऊपर की साइड लॉसेस है, बट अभी हमारी ट्रेड किसमें, सेंटर में, तो इतना डर नहीं लगेगा। जब मैं ट्रेड डाल दूंगा तो तब इतना डर नहीं लगेगा। तो हम क्या करते हैं जनरली, पहले बात सुन लेना, जब मैंने straddle डाला है तो मैं कोशिश करता हूं कि उसको लगभग जिस दिन मैंने straddle डाला है उसको मैं थोड़ा प्रॉफिटेबली रन कर लूं सेम डे, और जैसे ही तीन बजे या तीन बजने से पहले थोड़ा सा, ठीक है, मैं क्या करूं, उसके हेजेस बाय करके चला जाऊं। क्यों? क्योंकि मुझे नहीं पता नेक्स्ट डे कभी गैप अप हो जाए, कभी गैप डाउन हो जाए। आजकल आप कंडीशन देख ही रहे हो मार्केट में क्या चल रही है, दो दो सौ पॉइंट के गैप अप गैप डाउन तो आम बात हो गई है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, मुझे नहीं पता नेक्स्ट डे क्या होने वाला है, देखो मुझे सही में नहीं पता, तो मैं क्या करूंगा, मैं कोशिश करूंगा सेम डे अगर मैं अपने straddle को सही से रन कर लेता हूँ प्रॉफिटेबली, तो at the end of the day, क्योंकि मैंने थीटा गेन कर लिया है थोड़ा, अब मैं हेजेस बाय कर लूंगा। क्या करूंगा मैं, हेजेस बाय। जरा ढंग से देखना क्या करेंगे, आओ जरा। अभी मैंने हेजेस बाय नहीं करे, थर्टी मिनट्स आगे गया, ठीक है, स्टार्टिंग में लो बारह सौ रुपए का, ठीक है, इधर ही कंसोलिडेट कर रहा है मार्केट, थीटा मिल रहा है देखो यहीं पे, ठीक। आगे चलते हैं, अभी कुछ नहीं करेंगे हम, ठीक है, जब तक प्रॉफिट में चल रही है ट्रेड मैं इसको छूंगा भी नहीं, टच भी नहीं करूंगा, ठीक है। आओ आगे चले, आओ आगे चले। बारह बज गया, एक बज गया, ठीक है भाई, प्रॉफिट बढ़ ही रहा है अभी हमारा, डेढ़ बज गए हैं, दो बजने वाले हैं, ठीक है, ढाई बज गए, ठीक है, चलो पंद्रह पंद्रह मिनट करके आगे चलते हैं। लो दो हजार से ऊपर सेम डे में आ गए, ठीक है। अब मुझे बताओ तीन बज गए क्या, तीन बज के पांच मिनट हो गए, ठीक। जैसे ही तीन बजे सेम डे के, अब देखो ट्रेड आगे मूव करने लगी। अब जैसे ही ट्रेड आगे मूव करेगी अब थोड़ा फियर बढ़ेगा, डर आने लगेगा, और नेचुरल है, हम ह्यूमन है, डर तो आएगा ही आएगा, है ना। तो मैंने आपको बोला कुछ नहीं करना, नेक्स्ट डे का मेरे को नहीं पता, गैप अप हो जाए गैप डाउन हो जाए। मैं क्या करूंगा, मैं अब इसके हेजेस बाय करूंगा। अब हेजेस बाय करने का मतलब क्या है, मैं अपनी ट्रेड को में जो रिस्क है उसको क्या करने वाला हूं, मिटिगेट करने वाला हूं। वो कैसे होता है जरा ढंग से सुन लेना। आज अगर मैं बात करूं तो इधर देखो इन दोनों के प्रीमियम्स कितने हैं, ठीक है, दोनों के मिला के लगभग पांच सौ रुपए हो गए, है ना। देखो इसका कितना ढाई सौ, इसका कितना ढाई सौ, तो इसमें से पांच सौ माइनस और इसी में पांच सौ प्लस, समझ लो मेरी बात। आप इसमें बताओ अगर पांच सौ माइनस करोगे तो कितना आएगा, देखो कितना आ गया सत्रह हजार। इसमें पांच सौ प्लस करोगे तो लगभग कितना आ गया देखो आपका अट्ठारह हजार। तो ये हमारे क्या है, ये ब्रेक इवेंट्स है। क्या है हमारे ब्रेक इवेंट्स, ये पॉइंट्स, ये पॉइंट्स। हमें डर कहां से लगना स्टार्ट होगा, इस पॉइंट के बाद से तो डर लगना स्टार्ट होगा हमें। तो ये हमारे ब्रेक इवेंट्स हैं। तो जहां से डर लगना स्टार्ट हो रहा उनको खरीद डालो, बाय कर डालो उनको। आओ नीचे से सत्रह हजार, ऊपर से अट्ठारह हजार, दोनों को हम क्या करेंगे, बाय करेंगे। तीन बज के पांच मिनट पे मैं बाय करने जा रहा हूँ, ठीक है। गेट ऑप्शन चेन, बताओ भाई सबसे पहले किस पे जाए, सबसे पहले हम जाएंगे सत्रह हजार। देखो सत्रह हजार दिख रहा है, नीचे से पुट, नीचे से क्या होती है पुट, फोर्टी थ्री रुपीज का चल रहा है, फोर्टी थ्री रुपीज का, ठीक है। कम पैसे पे करने पड़ रहे हैं, स्टार्टिंग में पे करते इसके ज्यादा पैसे पे करने पड़ते हैं आपको, ठीक है। आओ जरा बाय कर ले, मैंने बाय कर लिया, ठीक है। जैसी बाय करूंगा नीचे का रिस्क गायब, नीचे का रिस्क गायब, ठीक है। चाहता तो मैं ये भी कर सकता था, सिर्फ ऊपर वाला रिस्क हटाता क्योंकि ट्रेड ऊपर मूव कर रही है, बट मेरे को नहीं पता गैप डाउन हो जाए तो ज्यादा पॉइंट का, दो दो सौ पॉइंट का तो आम बात हो गई आजकल, ठीक है। तो मैंने क्या करा, मैंने अभी नीचे का गायब करा है, आओ जरा ऊपर का गायब करते हैं रिस्क। बताओ ऊपर से क्या बाय करें, एटीन थाउजेंड, आओ जरा एटीन थाउजेंड बाय करते हैं, ठीक है। बाय पे एक लॉट लो, बताओ, ठीक है, बन गए ऊपर से भी रिस्क गायब। रिस्क कितना है देखो, नीचे की साइड हमारा रिस्क लगभग कितना है, छह हजार के राउंड, इधर की साइड कितना है, इधर भी छह हजार के। टेंशन नहीं, अभी इनको भी कम करेंगे, बिल्कुल टेंशन नहीं, ठीक। बट अब अनलिमिटेड तो नहीं रहा, लॉसेस हमारे कम हो गए ना, ठीक है, डिफाइंड हो गए ना हमारे लॉसेस। आप अपना प्रॉफिट भी तो देखो, अट्ठारह हजार प्रॉफिट है आपका, ठीक है, और लॉसेस कितने, छह हजार रुपए के लॉसेस, ठीक है, बात समझ रहे हो। ये जो बड़ा है आपका, ठीक है, ये जो प्रॉफिट, वैसे जनरली क्या होता है, वन is to to का रिस्क रिवॉर्ड आता। अगर मैं इसको स्टार्टिंग से करते चलता ना तो वन is to to का रिस्क रिवॉर्ड आता। कैसे, अगर ये छह हजार रुपए आते तो इधर मैक्स प्रॉफिट सिर्फ बारह हजार रुपए आता। बट ये एक्स्ट्रा किसकी वजह से आया, क्योंकि हमने जो हेजेस बाय करे हैं वो एट the end bye करे, हमारी ट्रेड ऑलरेडी प्रॉफिटेबल चल रही थी, समझ रहे हो। तो हमें जो हेजेस बाय करने को मिले वो सस्ते दामों पे करे, समझ रहे हैं, इस वजह से ये रिस्क रिवॉर्ड हमारा बेटर हो गया, लगभग वन is to three का रिस्क रिवॉर्ड आ गया हमारा। एक छोटी सी बात हमने करी, छोटी सी, क्या हमने अपनी ट्रेड को सक्सेसफुली एक दिन चला लिया, ठीक है, और जैसे ही हमें दिखा हमें प्रॉफिट प्रॉफिट में हम, और तीन बज गए, मार्केट खत्म होने वाला, हमने हेजेस बाय कर दिए, छोटा सा हमने टास्क करा, इससे हमारा रिस्क रिवॉर्ड अच्छा हो गया, वन is to three हो गया रिस्क रिवॉर्ड, ठीक है। आओ अब क्या करना है, छोटी सी बात पहले बता दूं, कौन है ये, नीरज साहब, ठीक है। अब हमें क्या करना है, कुछ नहीं करना, आगे चलेंगे। जैसे ही हमें इस बार ये ब्रेक इवन क्रॉस होता दिखेगा, ब्रेक इवन देखो ये रहा, लो दिखा देता हूँ, ये रहा ब्रेक इवन पॉइंट, ठीक है, ये रहा ब्रेक इवन पॉइंट है लगभग सेवनटीन एट सेवेंटी एट के अराउंड, बल्कि सेवनटीन, हाँ वही सेवनटीन, इसको मानो सेवनटीन नाइन हंड्रेड मानो, ठीक है, सेवनटीन नाइन हंड्रेड या सेवनटीन एट फिफ्टी मान लो, चलो ठीक है, सेवनटीन एट फिफ्टी हमारा क्या है, ब्रेक इवन है। जैसे ही सेवनटीन एट फिफ्टी को क्रॉस करेगा भाई मेरे तो डर लगने लगेगा, कुछ ना, मेरे पेट में हलचल होने लगेगी, सर में दर्द होने लगेगा, ये तो होगा, ठीक है, मेरे को नीचे रेड एरिया दिखने लगेगा। इसका इलाज बताऊंगा आज, थोड़ा रिस्की वाला बता रहा हूँ बट, और रिस्की वाला क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि रिस्क ज्यादा तो प्रॉफिट भी ज्यादा, समझ रहे हो, higher the risk higher the profit, lower the risk lower the profit. तो आज थोड़ा रिस्की वाला एक एक करके सारे कवर करूंगा, ठीक है। आओ जरा आगे चलते हैं, पंद्रह मिनट आगे बढ़ाता हूँ।
बढ़ रहा है आगे, ठीक है। बट अभी भी हम देखो किसमें, अभी भी हम प्रॉफिट में, लॉस नहीं हुआ अभी तक, समझ रहे हो। सिस्टमैटिक चलोगे, डिसिप्लिन से चलोगे, सारी बातों को फॉलो करोगे तो ट्रेड निकाल के ले जाओगे। चलो आगे चलो। देखो भाई, बोलो बोलो, मोमेंट आ गया क्या? देख एग्जैक्ट वहीं पे, देखना जरा, देखो भाई एग्जैक्ट, अरे भाई बिल्कुल एग्जैक्ट वहीं पे है, ये देखना बिल्कुल एग्जैक्ट ब्रेक इवन पे है, ठीक है। टाइम क्या हो रहा है, नाइन ट्वेंटी, ठीक है। क्या बनता है डिसीजन लेना? आंसर is yes, ठीक है। अब क्या डिसीजन लेना है, डिसीजन जरा ढंग से सुन लेना। मैं इसको यहीं पे रखता हूँ जरा, मैं दोबारा से कॉपी पे आता हूँ, ठीक है। कुछ बात समझानी है तभी तभी आगे चलेंगे, तभी मजा भी आएगा, ठीक है। आओ जरा, मैं कह रहा हूँ हमने क्या करा, हमने एक Ironfly बना रखी है, ठीक है, ऐसे। ये हमारे डाउन साइड लॉसेस लिमिटेड, ये हमारा मिडिल का प्रॉफिट एरिया, प्रॉफिटेबल एरिया, नीचे यहाँ पे लॉसेस। हमारी ट्रेड आके खड़ी हो गई है यहाँ पे, ठीक है। वैसे ही वन is to to होता है रिस्क रिवॉर्ड Ironfly का, हमने उसको वन is to three बना दिया, एक छोटी सी डिसिप्लिन के अकॉर्डिंग चले और कर लिया हमने ये काम, ठीक है। अच्छा, बट रिस्क लिया था हमने उसके लिए, देखो रिस्क लिया, बेटर रिवॉर्ड आ गया, ठीक है। अब मैं क्या बोल रहा हूँ, मैं बोल रहा हूँ मार्केट हमारे ब्रेक इवन पे आके खड़ा हो गया, अब आगे जाएगा तो लॉसेस तो है ही भाई, तो इससे क्या हम थोड़ी सी मोहलत ले सकते हैं, क्या हम इससे थोड़ा सा टाइम ले सकते हैं, खरीद सकते हैं, क्या हम हमारे में थोड़ी होल्डिंग कैपेसिटी आ जाए, कि हम ट्रेड को थोड़ा सा और होल्ड कर पाए। सुन रहे हो मेरी बात? ट्रेड को थोड़ा सा और होल्ड करना है, ब्रेक इवन के आगे जाते मेरी होल्डिंग कैपेसिटी जवाब दे जाएगी, ठीक है। लॉसेस दिखने लगेंगे, स्क्रीन पर लॉसेस दिखेंगे तो पैनिक करोगे। तो मैं चाहता हूँ मेरी साइकोलॉजी क्या रहे, स्टेबल रहे, मैं राइट डिसीजन ले पाऊँ। तो मैं क्या यहाँ पे कुछ ऐसा कर सकता हूँ कि जिससे मेरी साइकोलॉजी क्या रहे, स्टेबल रहे और मैं करेक्ट डिसीजन लूँ। तो वो तो एक तरीके से हो सकता है, थोड़े से पॉइंट्स और खरीद लो। कैसे? मैं कुछ नहीं करूंगा, मैं इसको मर्ज कर दूंगा आज broken wing fly से, या जिसको broken wing butterfly भी बोला जाता है। वो होता क्या है वो बता दूं। देखो डाउन साइड के जो रिस्क होते हैं वो ये रहे, ठीक है, या अनलिमिटेड भी रखते हैं लोग लोग ऐसे, ठीक है, ऐसे भी और ऐसे, ठीक। ये होती है हमारी broken wing butterfly, ठीक है, समझ रहे हो क्या होती है broken wing butterfly. अगर मैंने इसको दोनों को ये मर्ज कर दिया एक साथ, ठीक है, मैंने यहाँ पे क्या बना दी, मैंने यहाँ पे एक broken wing butterfly बना दी, ठीक है, ऐसे, ठीक है। तो इसके लॉस से इसका प्रॉफिट कम हो जाएगा, ठीक है, या मैं बोलूंगा इसके प्रॉफिट से इसका लॉस कम हो जाएगा। और हमारा डायग्राम पता है कैसे बन के आएगा, हमारा डायग्राम बन के आएगा, नीचे की साइड तो हमारे लॉसेस अनलिमिटेड हो जाएंगे, ठीक है, बट हमें ऊपर की तरफ एक फ्लैट रीजन मिल जाएगा, ठीक है, और हमारी ट्रेड लगभग इस तरीके से इस तरीके से चली जाएगी, इस तरीके से, ठीक है, समझ रहे हो मेरी बात को। और मार्केट अभी यहाँ खड़ा है, हाँ, तो लगभग मार्केट यहाँ आ जाएगा। तो हमारे पास ये जो पोर्शन दिख रहा है, ये थोड़ा सा पोर्शन हमारे पास होल्डिंग कैपेसिटी आ जाएगी। मैं सोचूंगा यार अभी भी हाँ मेरे ग्रीन रीजन के अंदर है मार्केट। और बहुत बार देखा गया है कि मार्केट यहां तक पहुंचा और फिर पलट गया, यहां तक पहुंचा फिर पलट गया, ठीक है। तभी तो मैंने बोला है थोड़ा सा रिस्की है, थोड़ा सा रिस्की है, बट थोड़ा सा रिस्की है भी तो देखो यहां तक पहुंच गया, आगे जाता है तो लॉसेस तो लिमिटेड कर ही दिया आपके मैंने, ठीक है, इतना तो कर ही सकते हो, होल्डिंग कैपेसिटी तो आई गई। आओ जरा चेक करें कैसे, क्या बात बोल रहा हूं मैं आपसे, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, बहुत इंपॉर्टेंट, जिसको समझ में आ गई वारे न्यारे, ठीक। आओ जरा आगे चलें। अब क्या करना है, देखो बिल्कुल हमारे यहीं पे खड़ा हुआ है, ठीक है। एक काम करते हैं, ऑप्शन चेन को बुलाएं, चलो गेट ऑप्शन चेन आ जाओ भाई। ऑप्शन चेन मार्केट है हमारा, बताओ कहाँ पे, सेवनटीन एट फिफ्टी मान लो, सेवनटीन एट फिफ्टी बनाओ, सेवनटीन एट फिफ्टी की broken wing butterfly कैसे बनती है जरा ढंग से सुन लेना, ठीक। मैं क्या करूंगा, कितना है मार्केट, सेवनटीन एट फिफ्टी, एक सेकंड रुको, सेवनटीन एट फिफ्टी, देखो मैं आ गया सेवनटीन एट फिफ्टी, देखो ये रहा seventeen eight fifty, same straddle डालो सेवनटीन एट फिफ्टी का, लो सेवनटीन एट फिफ्टी मैंने सेल करा पुट, ठीक है। उसके बाद में आया सेवनटीन एट फिफ्टी की मैंने कॉल सेल कर दी एट पोजीशन, ठीक है, समझ में आ गई बात, ठीक। अब क्या करना है मुझे एक बात बताओ, सेवनटीन एट फिफ्टी यहाँ पे प्रीमियम कितना है, ये लगभग वन नाइंटी फाइव, और इधर कितना है जरा बताओ, इधर प्रीमियम है हमारा, इधर प्रीमियम बताओ कितना है हमारा, टू हंड्रेड, ठीक है। चलो भाई अब मुझे बताओ, अगर बात करी जाए तो दोनों को मिलाओ तो लगभग चार सौ पॉइंट हो जाता है, चार सौ पॉइंट, ठीक। तो कुछ मत करो, चार सौ पॉइंट पीछे जाओ, चार सौ पॉइंट आगे जाओ, हेजेस बाय कर लेंगे, ठीक है। तो मेरे को broken wing बनानी है तो मेरे को सिर्फ एक हेज बाय करना पड़ेगा, तो मैं चार सौ पॉइंट आगे चला जाता हूँ, चार सौ पॉइंट आगे जाऊंगा, कितना, सौ पॉइंट, फिर सौ पॉइंट, फिर सौ पॉइंट, प्रीमियम इसका इतना ही चल रहा है ना, हाँ ठीक है। चार सौ पॉइंट कितना है जरा, एटीन वन फिफ्टी था, कितना डाला, eighteen seventeen eight fifty, seventeen eight fifty, इसका वन नाइन्टी फाइव, इसका टू हंड्रेड, तो लगभग दो सौ चार सौ पॉइंट हो गए, ठीक है। तो इसका चार सौ पॉइंट कितना आ गया, चार सौ point, hundred, two hundred, three hundred and four hundred, ठीक है। इसको क्या कर दो, बाय कर दो, लो एट पोजीशन, बताओ भाई, चेक करके बताओ डायग्राम कैसे बन रहा है। चलो जल्दी से, वैसे ही बन रहा है। लो ये छोड़ो, इधर देखो आके, लो चेक करो, देखो ऐसा बन रहा है नहीं बन रहा, ठीक है। मैंने Ironfly इन दोनों को जब मर्ज कर दिया, ठीक है, Ironfly को और broken wing butterfly को, तो मेरे को थोड़ा सा एक्स्ट्रा टाइम नहीं मिल गया। देखो एक्स्ट्रा टाइम बाय कर लिया मैंने, ठीक है। तो ये एक्स्ट्रा टाइम है, ये मेरे को किस चीज में हेल्प करेगा? This extra time will help me to hold this trade further. देखो ये देखो, ये मिल गया नहीं मिल गया एक्स्ट्रा टाइम? समझ में आ रही है बात? लिख के बताओ जल्दी से, बात समझ में आई मैंने यहाँ पे क्या करा? अभिषेक, राहुल, जल्दी बताओ दोनों, समझ में आई मैंने यहाँ पे क्या करा? मैंने थोड़ा सा एक्स्ट्रा टाइम ले लिया, एक्स्ट्रा टाइम, ताकि मैं ट्रेड को थोड़ा और टाइम होल्ड कर पाऊं। तो अब मैं क्या कर रहा हूँ, ट्रेड को मैं क्या कर रहा हूँ, होल्ड, ठीक। आओ जरा अब आगे चलते हैं। मेरे पास होल्डिंग कैपेसिटी आ गई, नीचे भी जाती है तो मेरे लॉसेज हैं, ठीक है, उनको भी हम क्या करेंगे, मिनिमाइज कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है, बट हमारे नीचे डिफाइंड लॉसेज हैं, ठीक है। आओ जरा आगे चलते हैं, ठीक है। अब देखो पहली बार लॉस आया है, ठीक है, कितना, पांच सौ रुपए का होल्ड कर सकते, कोई इशू नहीं है, ठीक है। फिर आगे चलो, ठीक, लॉसेस आ गए हैं, ठीक है। एक लिमिट भी डिसाइड करनी पड़ेगी कि कितने लॉस आप बियर कर सकते हो, ठीक है, ये बात ध्यान रखना। अभी फोर्थ अप्रैल चल रही है, फोर्थ अप्रैल चल रही है, ठीक। लॉसेस कितना आ गए, वन नाइनटी, ठीक है, कम प्रॉफिट में आ गए। चलो भाई आगे, ये क्या करा मैंने, मैं आपको बता रहा हूँ कि मैंने होल्डिंग कैपेसिटी बढ़ाई थी थोड़ी सी, ठीक, और कुछ नहीं करा मैंने। अभी सेम डे चल रहा है, ठीक है, इतने लॉसेस नहीं हुए कि इनको मैं बियर नहीं कर सकता, ठीक है। तभी मैंने बोला ट्रेड क्या है, थोड़ी सी रिस्की ट्रेड है, क्या है, रिस्की है। आगे चलो, आगे चलो, आगे चलो। वैसे अगर यहाँ पे मेरे को लॉस ज्यादा दिखाता, देखो यहाँ पे क्या आ गई, यहाँ पे फिर से किस पे आ गई, जल्दी से बताओ, ब्रेक इवन पे। तो मैं कुछ नहीं करता, पता मैं क्या करता, मैं एक और broken wing butterfly बनाता, बट अभी नहीं जा रहा मैं उस पर, अभी जा ही नहीं रहा मैं, ठीक है, आऊंगा उस बात पे भी। आगे चलो, आगे चलो।
ठीक है, ट्रेड पीछे चलने लगी, ट्रेड देखो गई हमारे ब्रेक इवन तक, ठीक है, ब्रेक इवन तक गई और फिर क्या आ गई वापस। वैसे रूल क्या बोलता है, रूल बोलता था अगर broken wing butterfly बनाने के बाद भी आपका ब्रोक जो ब्रेक इवन है वो क्रॉस हो जाए तो मैं यहाँ पे एक और broken wing butterfly बनाता, ठीक है। सिर्फ ये काम मैं तीन बार करता हूँ, उसके बाद नहीं करता। अगर उसके बाद भी ट्रेड साथ नहीं दे रही तो मैं ट्रेड को क्लोज कर देता, ठीक है। तो पहला मैंने ट्राई करा, पहला ही वर्क कर गया, देख लो, ठीक है। आगे चलो, थर्टींथ की है अभी तो, थर्टींथ की अभी तो सिक्स्थ ही हो रहा है, ठीक है। आगे चलो, एक एक दिन आगे बढ़ाऊंगा फिर मैं थोड़ी देर में। आओ एक दिन आगे बढ़ा दूं, चलो एक दिन आगे बढ़ा दिया, ठीक है। अब हम आ गए सात तारीख पे, कितना दे रही है हमें? Sixty two hundred, sixty two hundred दे रही है। आप मेरे से पूछो इसको करने में, डिप्लॉय करने में कैपिटल कितनी लगी, लगभग ढाई लाख रुपए, ठीक है। लगभग वैसे लगते हैं दो लाख बत्तीस हजार के राउंड लगते हैं, ठीक है, ढाई लाख मान के चलो, ठीक है। तो मैंने तो बोला ये option selling तीन लाख रुपए से कम में नहीं होती, ठीक। आगे चलो, एक दिन और बढ़ा दिया मैंने, ठीक है, कितने आ गए सिक्सटी सिक्स। एक दिन और बढ़ा, एक एक दिन करके बढ़ा रहा हूँ, फिर लास्ट डे सिर्फ पंद्रह पंद्रह मिनट पे चलेंगे। ग्यारह हजार आ चुके हैं, ग्यारह हजार आ चुके हैं। एक बार बताओ, रिस्क लिया था? मैंने बोला था higher the risk higher the profit. Risk लिया है, प्रॉफिट देख लो। चलो आगे चलो, ठीक है, दस हजार हो चुके हैं, मार्केट गिर रहा है, मतलब नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं, हमारे पास तो प्रॉफिटेबल रीजन है, ठीक है। कितना है, दस, एक दिन और आगे चला गया, ठीक है। चलो तीस तीस मिनट करके आगे बढ़ाते हैं, ट्रेड खत्म करते हैं। तीस तीस मिनट करके आगे बढ़ाते हैं, दो बीस, दो पचास, लो भाई खत्म, ठीक है। ट्रेड ने कितना दिया जरा बताओ भाई, कितना दिया जल्दी बताओ। हमें ट्रेड ने कभी भी उतना लॉस नहीं दिखाया कि हम बियर नहीं कर पा रहे थे, मैं वो भी नहीं होने देता। बट अगर मैं यहाँ पे दूसरी broken wing butterfly बना देता तो आप कंफ्यूज हो जाते कि सर क्या कर दिया, इतनी सारी ट्रेड है, हमें तो समझ में नहीं आ रहा क्या हो रहा है। एक broken wing butterfly ने हमारा काम कर दिया। क्या काम करा मुझे बताओ? हमें थोड़ी सी होल्डिंग कैपेसिटी दे दी, ठीक है, कि हाँ हम ट्रेड को थोड़ा सा होल्ड कर पाए। क्यों करना था होल्ड? जनरली मार्केट क्या करता है, मार्केट कहीं ना कहीं अपने सपोर्ट जोन पे जाके बाउंस बैक करता है, ठीक है। तो हमारे पास पहली बात, अभी मैंने चार्ट्स को एनालाइज नहीं करवाया, ठीक है, चार्ट्स को एनालाइज करवाता तो दिखाता एक सपोर्ट जोन था, ठीक है। तो सपोर्ट जोन के पास जाके वहां उसने क्या करा, उसने बाउंस बैक करा। तो मैंने होल्डिंग कैपेसिटी क्यों ली होगी, क्योंकि मेरे को पता होगा वहां पे क्या है, वहां पे सपोर्ट जोन है, तो मेरे पास थोड़ी कहीं ना कहीं होल्डिंग कैपेसिटी आ गई। broken wing butterfly सिर्फ आपको क्या देती है, थोड़ी सी होल्डिंग कैपेसिटी देती है, उससे ज्यादा कुछ नहीं देती, ठीक है। और हमें पता है डूबते हुए को तिनके का सहारा काफी, समझ रहे हो? कोई इंसान डूब रहा होता है तो उसको तिनका भी मिल जाए तो बहुत सहारा होता है, ठीक है, वेरी गुड, हाँ ठीक है। वो क्यों करा हमने? क्योंकि वेरी गुड वेरी गुड, नहीं तो ब्रो तभी तो broken wing है वो। Why it is broken wing, अभी मैं वो भी बना के दिखा दूंगा। broken wing तभी तो है, सिर्फ हमने एक हैच बाय करा है, एक विंग उसका ब्रोकन है। broken wing butterfly का मतलब तीन लेग, broken wing butterfly का मतलब तीन लेग थे उसके अंदर, तीन लेग, ठीक है। और मैंने कौन सा हैच बाय करा था? सीई वाला, पीई वाला बाय नहीं करा था। क्यों मैंने सीई वाला हैच क्यों बाय करा था? मार्केट ऊपर जा रहा था, समझ रहे हो? मार्केट कहाँ जा रहा था? मार्केट जा रहा था ऊपर, तो मैं कौन सा बाय करूंगा अभिषेक बताओ? मार्केट जा रहा था ऊपर तो मैं हेज कौन सा बाय करूंगा? मेरे को कहाँ लॉसेस दिख रहे हैं? मेरे को अपसाइड लॉसेस दिख रहे हैं, ठीक है, वेरी गुड। तो मैंने मैंने इसलिए सीई वाला बाय करा, क्या? Very good. अब अगर मार्केट के नीचे आ रहा होता, ठीक है, नीचे आ रहा होता तो इसी काम को मैं नीचे करता। मेरे को तो आइदर ऑफ the side थोड़ी सी, हाँ correct, either of the side थोड़ी सी होल्डिंग कैपेसिटी चाहिए, समझ रहे हो बात को? इस वजह से मैंने क्या करा, इस वजह से मैंने ऊपर का जो हैज था वो बाय कर लिया, ठीक है, अपने अपर साइड के रिस्क को मिनिमाइज करते हुए थोड़ी सी होल्डिंग कैपेसिटी ली। इस काम को मैं बहुत तरीके से कर सकता था, बट मैंने आपसे बोला था उसके अंदर बहुत सारा प्रॉफिट चला जाता। यहाँ पे मैंने क्या करा, थोड़ा सा रिस्क लिया तो मेरा रिवॉर्ड भी जो आया वो बेटर हुआ। स्टार्टिंग से दिख रहा था मेरा रिस्क और रिवॉर्ड दोनों चीज क्या होती जा रही थी, बेटर होती जा रही थी। सबसे पहले मैंने क्या करा, मैंने सिर्फ नेकेड straddle डाला, फिर उसके बाद मैंने उसके हेजेस बाय करे, बट कब बाय करे, पूरा दिन निकलने के बाद जब मैं प्रॉफिट में था तो मैंने हेजेस बाय करे। उससे फायदा क्या हुआ, मेरा रिस्क रिवॉर्ड बेटर हो गया। क्यों होता है मेरा रिस्क रिवॉर्ड बेटर? क्योंकि मेरे को जो हेजेस खरीदने को मिलते हैं वो सस्ते मिलते हैं, सस्ते खरीदने में ज्यादा पॉइंट्स मिलते हैं, ठीक है। सौ सौ पॉइंट का अगर आपको डिफरेंस मिल रहा है, ठीक है, कम पैसे देने में, तो क्या क्या नुकसान है। तो मैंने क्या करा, मैंने कम में हेजेस बाय करे, ठीक है, और सिमिलर पॉइंट्स कैप्चर कर लिए, इसलिए मेरा रिस्क रिवॉर्ड बेटर आ गया, वन is to to की जगह वन is to three हो गया, ठीक है। फिर हमने चलाई अपनी ट्रेड, मैंने बोला कुछ नहीं करना, जब तक कहाँ पे नहीं आती, उसके ब्रेक इवन पॉइंट तक नहीं आती, तब तक हमें broken wing butterfly नहीं बनानी। फिर मैंने क्या करा, broken wing butterfly बना दी। उसने सिर्फ इतना काम करा, लॉजिक सुन लो, ये याद कर लेना बात, अभी दो दिन बाद भूल जाओगे, प्रैक्टिस नहीं करोगे तो भूल जाओगे। उसने सिर्फ ये काम करा कि मेरे को थोड़ी सी होल्डिंग कैपेसिटी दे दी। उसने क्या करा, उसने क्या काम करा, उसने मेरे को सिर्फ होल्डिंग कैपेसिटी दी और कुछ नहीं करा, ठीक है। जब मैंने broken wing butterfly को बनाया तो उसने सिर्फ मुझे ये एरिया दे दिया, मुझे यही चाहिए था, डूबते को तिनके का सहारा चाहिए था, ठीक है। तो मैंने क्या करा, इसकी वजह से फिर मार्केट यहां तक गया भी, यहां तक गया, बट मैं बियर कर पा रहा हूँ, मेरे को कोई कभी भी ऐसे लॉसेस नहीं दिखे कि मैं बियर नहीं कर पा रहा हूँ, है ना। तो यहां तक जाके मैंने लॉसेस बियर करा, ठीक है। बस फिर ट्रेड ने क्या करा, पीछे की तरफ आना स्टार्ट करा। पीछे की तरफ मेरे पास इतना बड़ा इतना बड़ा एक एरिया है, मार्केट घूमे फिरे इसके बीच में कुछ भी करे, मेरे को थीटा मिलना है। बात समझ में आ रही है? ठीक है। तो इस तरीके से हमने अपनी ट्रेड को सक्सेसफुल बनाया। क्लियर? अब थोड़ा सा broken wing butterfly इधर देखो, हाँ broken wing butterfly generally ऐसी बनती है, ठीक है। जनरली हम क्या करते हैं, Ironfly जब बनती है हमारी तो हम क्या करते हैं, इसी का, इस सेम स्ट्राइक प्राइस का सीई सेल करते हैं, उसके साथ साथ पीई सेल करते हैं, ठीक है। तो हमारा इस तरीके से straddle बन जाता है। बट फिर क्या होता है, हमें क्या करना होता है, नीचे की साइड हमारे लॉसेज अनलिमिटेड, इधर की तरफ लॉसेज अनलिमिटेड, हमें लॉसेज अपने लिमिटेड करने होते हैं, तो हम दोनों क्या हेजेस बाय कर लेते हैं, ठीक है। वो हेजेस कैसे कैलकुलेट करते हैं वो भी अब बताऊंगा किसी दिन, ठीक है। बट मैंने क्या करा, broken wing butterfly में क्या होता है, ये भी बटरफ्लाई है, इसको Ironfly बोल लो बटरफ्लाई बोल लो, एक बात है, एक दिन बटरफ्लाई भी समझा दूंगा, ठीक है। जब ब्रोकन विंग बात करूंगा, बटरफ्लाई और ब्रोकन विंग दोनों एक साथ लूंगा, ठीक है, अलग। अभी Ironfly चल रही थी लास्ट क्लास से, तो इसलिए Ironfly की एडजस्टमेंट बता रहा हूं मैं अभी। अभी एक एडजस्टमेंट बताई, दो एडजस्टमेंट बची हैं अभी, वो एडजस्टमेंट भी बताऊंगा। अभी मैंने सिर्फ आपको क्या बताई, broken wing butterfly बताई है। अभी और भी बैक टेस्ट करेंगे, अलग अलग सिनेरियो पे बैक टेस्ट करेंगे, ठीक है। अच्छा, फिर क्या कर रहा मैंने इसको, इसी Ironfly को ब्रोकन विंग के साथ मर्ज करा। ब्रोकन विंग कैसे बनती है, देखो ये रही ऊपर डाउन साइड के जो हमारे लॉसेज हैं वो अनलिमिटेड, ऊपर की तरफ ये पूरा प्रॉफिटेबल रीजन होता है, ये पूरा प्रॉफिटेबल, समझ रहे बात को। जब मैंने दोनों को मर्ज कर दिया तो हमारा डायग्राम ऐसे बन गया था, ठीक है। और ये कब करना है, कब करना है, जब हमें थोड़ी सी मोहलत चाहिए है मार्केट से, थोड़ा सा एक्स्ट्रा टाइम बाय करना है कि भाई मेरे पास थोड़ी होल्डिंग कैपेसिटी आ जाए, तब ये काम करना है जनरली, ठीक है, ठीक। अगर ट्रेड इसको क्रॉस कर जाती तो आप बोलो सर फिर क्या करते, कुछ नहीं करता मैं, मैं एक और broken wing butterfly बनाता, बट इसको मैं क्रॉस करने का वेट नहीं करता, ठीक है। मैं जनरली रूल बोलता है कि जैसे वो ब्रेक इवन पे पहुंचे तब आप क्या करो, एक और broken wing butterfly बना दो, तो जनरली फिर से आपको थोड़ा सा मोहलत मिल जाती, ठीक है। फिर अगर यहां तक जाता फिर मैं एक और बनाता, बस तीन broken wing butterfly, तीन के बाद नहीं बनाता। उसके बाद भी मार्केट आगे भाग रहा है, ट्रेड को हटाओ, समझ रहे हो बात को, ट्रेड को हटाओ, क्लियर, ठीक है। तो इस तरीके से हम Ironfly को मैनेज कर सकते हैं, बट ये मेथड थोड़ा रिस्की है। क्या है भाई जल्दी से बताओ, रिस्की है, ठीक है। But higher the risk higher the profit, higher the risk higher the profit. बात समझ में आ गई, ठीक। राहुल मैंने आपसे ट्रेड डालने को बोला था, आपने ट्रेड नहीं डाली थी, ठीक है। अभिषेक ने डाली थी और मुझे अभिषेक का भी अच्छा लगा। अभिषेक ने अभिषेक ने straddle डाला था। अभिषेक कौन सी स्ट्राइक का था, सेवनटीन सेवनटीन फिफ्टी का था ना, सेवनटीन जीरो फाइव जीरो का था, ठीक है, सेवनटीन जीरो फाइव जीरो का, हाँ हाँ।
करेक्ट, ठीक है। तो अच्छा लगा, उस straddle को हम क्लोज कर सकते थे, ठीक है। ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज का उसने प्रॉफिट दिया है, वहां पे उसको आप आप क्लोज कर सकते थे, कोई इशू नहीं था, ठीक है। बट कोई बात नहीं, आपने होल्ड करा और मार्केट का आज मूव देखा आपने, ठीक है। क्या मूव था मार्केट के अंदर, सिंगल साइडेड रैली थी, बीच में लास्ट में एंड में जाके सेलिंग आई है, एंड में जाके मार्केट के अंदर सेलिंग आई है, ठीक है। बट कोई इशू नहीं, ठीक। तो आप क्या कर सकते थे, ठीक है, वो दूसरा एस्पेक्ट है जो आज मैं आपको बता रहा था। हम क्या करते हैं जनरली दूसरे साइड के लॉसेस मिनिमाइज करने के लिए अपोजिट साइड से सेलिंग कर सकते हैं, यहाँ से इस ब्रेक इवन से, फिर हम पास जाते रहते हैं, जाते रहते हैं, जाते रहते हैं। ये मेरा नेक्स्ट क्लास का टॉपिक है। Ironfly को अभी मैंने broken wing butterfly के साथ मैनेज करवाया है, ठीक है। अब हम उसको करेंगे अपोजिट साइड से सेलिंग करके, फिर एक दिन बताऊंगा रिवर्स बाइंग। तो जैसे मैंने तीनों बात बता दी और उसको अलग अलग मार्केट कंडीशन में बैक टेस्ट कर लिया, Ironfly खत्म हो जाएगी। फिर Ironfly को Ironfly को डेबिट स्प्रेड्स के साथ कैसे डाला जाता है वो बताऊंगा। फिर डबल डेबिट के साथ Ironfly को कैसे डाला जाता है फिर बताऊंगा। और डबल डेबिट के साथ जब आप डालोगे तो आप देखोगे उस ट्रेड की प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट लगभग इक्यानवे परसेंट होती है, नब्बे परसेंट, इक्यानवे परसेंट। जो डालते टाइम प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट नब्बे परसेंट होती है, ठीक है, क्योंकि वो ट्रेड लगभग वो ट्रेड लगभग टू सिग्मा तक चली जाती है। कहां तक चली जाती है? टू सिग्मा तक, ठीक। तो ऐसे डलती है ट्रेड, Debit spread, फिर बीच में Ironfly, फिर एक और Debit spread, इस तरीके से ट्रेड डाली जाती है वो, ठीक है। बल्कि लाइन थोड़ा यहाँ पे होती है, ठीक। तो जब ये ये टू सिग्मा और इधर इधर भी टू सिग्मा, तो अगर टू सिग्मा तक ट्रेड आपकी जा रही है दोनों तरफ से, ठीक है, तो आप ये मान के चलो ट्रेड की प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट नब्बे परसेंट है, P O P ninety percent, ninety percent में लगभग जीतती है ट्रेड हमारी। तो option selling इसलिए करी जाती है, ठीक है। ऑप्शन बाइंग में आप ये सारी चीजें नहीं कर सकते। ऑप्शन बाइंग में सिर्फ पैसा खोगे और कुछ नहीं करोगे, ये मेरी गारंटी है, ठीक। तो सिर्फ option selling और स्ट्रेटजीज पर फोकस करो, किसी पर फोकस नहीं करना, ठीक है। चलो आज की क्लास ओवर होने वाली है। क्लास जो डालता हूँ प्लीज उसको देख लिया करो दोबारा से, और देखने के बाद बैक टेस्टिंग करो। अभी मैं अभिषेक आपको पासवर्ड दे दूंगा, सारी चीजें कर दूंगा, तो प्लीज बैक टेस्ट करो चीजों को जो मैं पढ़ा रहा हूँ उसको अलग अलग मार्केट कंडीशन में जाके बैक टेस्ट करो, दोबारा करके देखो ऑप्स्ट्रा के अंदर कि कैसे स्ट्रेटेजी बनाई जा रही है। जब तक आप ये नहीं करोगे तो हाथ पे बैठेंगी नहीं चीजें। बार बार मैं आके बताऊंगा, ठीक, जब तक मैं पढ़ा रहा हूँ तब तक सारी चीज समझ में आएंगी, उसके बाद कुछ समझ में नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि आप प्रैक्टिस नहीं कर रहे घर जाके। तो बेटा प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। चलो बाय, गुड नाइट।